अब को नमस्कार करोना की इस महमारी के दोरान एक आम आदमी को चारों तरफ से मार पड़ रही है करोना की वज़े से लॉकडाउन लगाना पड़ा है लॉकडाउन की वज़े से लोगों के रोज़गार खतम हो गए कई लोग ऐसे हैं जिनके घर में खाने की भी दिक्कत हो रही है राशन की दिक्कत हो रही है जिनके घर में करोना हो जाता है उनको दस तरह की समस्याई है उनको बिमार आदमी को लेके अस्पताल लेके जाना पड़ता है सरकारी अस्पतालों में तो इलाज मुफ्त है लेकिन प्राइवेट अस्पताल के अंदर अच्छा खासा पैसा लग जाता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके घर में उनके अपने अपने लोगों की मौत हो गई जो उनके कमाने वाले थे उनके घर में उनकी मौत हो गई अब घर में कोई कमाने वाला नहीं बचा कई बच्चे ऐसे हैं जिनको मैं जानता हूँ जिनके दोनों माबाप चले गए कई बुजूर्ग ऐसे हैं जिनके कमाने वाले बच्चे चले गए पिछले कुछ दिनों से हम लोग इसी के उपर मंतन कर रहे थे कि किस तरह से इस वक्त हम हमेशा कहते हैं कि दिल्ली के दो करोड लोग हम सब एक परिवार हैं किस तरह से इस वक्त हम लोगों की समझ्याओं को दूर कर सकें तो आज विचार मन्थन के बाद चार हम लोग घोशनाएं करने जा रहे हैं और मैं उमीद करता हूँ कि ये जो चार कदम हम उठाने जा रहे हैं इस से लोगों को इस मुसीबत के वक्त में काफी राहत मिलेगी पहली चीज़ दिल्ली में 72 लाख लोग ऐसे हैं जिनके पास राशनकाड है जिनके पास राशनकाड है उनको सरकार हर महीने पांच किलो राशन देती है चार किलो गेहूं एक किलो चावल इस महीने ये पांच किलो राशन जब देती है सरकार हर महीने तो उनसे थोड़े बहुत पैसे लिये जाते हैं इस महीने ये राशन उनको फ्री दिया जा रहा है उनसे पैसे नहीं लिये जाएंगे इसके अलावा पांच किलो और राशन केंद्र सरकार से प्रधानमंत्री जी की स्कीम के तहत और दिया जा रहा है वो भी मुफ्त दिया जा रहा है तो हर राशन काड़ धारी को दस किलो राशन इस महीने मिल रहा है जो कि मुफ्त होगा पांच किलो दिली सरकार की तरफ से और पांच किलो केंदर सरकार की तरफ से लेकिन दिली में केवल 72 लाख राशनकार धारी है यह 72 लाख का कोटा केंदर सरकार ने हर राज्य का एक कोटा फिक्स किया है कि इतनी राशनकार धारी होंगे तो नए राशनकार अभी नहीं बन सकत तो कि राशन का कोटा खतम हो गया दिल्ली का उन लोगों के लिए जिनके पास राशन कार्ड नहीं है उनको भी दिल्ली सरकार अब राशन देने जा रही है जो जो लोग कहेंगे कि हम गरीब हैं हमें राशन चाहिए उन लोगों को राशन दिया जाएगा पिछले साल भी जब पहली वेव आई थी, हमने नॉन-PDS वालों को राशन दिया था जिस तरह से पिछली बार दिया था, उसी तरह से इस बार भी जिनके राशन कार्ड नहीं है उन लोगों को राशन दिया जाएगा ये एक दो दिन के अंदर दो चार दिन के अंदर ये लागू हो जाएगा और आपको राशन मिलना चालो हो जाएगा इसमें आपको कोई income certificate देने की जरूरत नहीं है किसी तरह की जरूरत नहीं है जो कहेगा मैं गरीब हूँ मुझे राशन चाहिए उसको राशन दिया जाएगा दूसरे ऐसे कई लोग हैं जिन लोगों की करोना की वज़े से मौत हो गई उन सभी लोगों से हमारी सहानुभूती है हम समझ सकते हैं जब अपने किसी की मौत जाती है तो परिवार के उपर अपने उपर कितनी बड़ी गाज गिरती है आपके इस लॉस को इस ख्षती को हम पूरा तो नहीं कर सकते हैं लेकिन इस मुसीबत के घड़े में आपको थोड़ी सी मदद कर सकते हैं तो ऐसे हर परिवार को जिनके यहां करोना की वज़े से मौत हुई है उन्हें पचास-पचास हजार रुपए का मुआफ़जा दिया जाएगा, एक्स ग्रेशिय अमाउंट मुआफ़जा दिया जाएगा. तीसरा, ऐसे कई परिवार हैं जिनके यहां कमाने वाले व्यक्ति की मौत हो गई, वो व्यक्ति कमाता था, हर महीने घर में कुछ लेके आते थे, उन्हें की वज़े से परिवार चलता था. ऐसे परिवारों में जिन में कमाने वाले व्यक्ति की मौत हो गई, उन्हें वो एक्स ग्रेशिय अमाउंट के साथ साथ, धाई हजार रुपे महीने की पेंशन भी शुरू की जाएगी. अगर पती की मौत हुई तो वो पेंशन पत्नी को मिलेगी, पत्नी की मौत हुई तो वो पेंशन पती को मिलेगी, अगर कोई व्यक्ति विवाहित नहीं था तो उसके माबाप को वो पेंशन मिलेगी, लेकिन धाई हजार रुपे उस परिवार को हर महीने पेंशन दी जहां जिनके परिवार में कमाने वाले विक्ति की मौत हुई है ऐसे बच्चे जिनके दोनों माबाप की मौत हो गई है उन दोनों माबाप की चाहे करोना से मौत हुई या ऐसे भी परिवार हो सकते हैं जिसमें एक माबाप में से एक पहले से ही उसकी मौत हो चुकी थी और जो उनों में से एक की कम से कम करोना से मौत हुई और बच्ची अबनात हो गए है ऐसे में हर बच्चे को डाई डाई हजार रुपे महीना दिया जा जाएगा पच्छी साल की उम्रे तक और उन बच्चों की शिक्षा Ball-ात की जाएगी उन बच्चों को मुफ्त शिक्षा दिलवाई जाएगी तो ये हमने काफी सोचा कि किस किस तरह से हम अपने लोगों की दिल्ली के लोगों की करोना की इस कथिन परिस्थितियों में मदद कर सकते हैं ये चार एहम कदम दिल्ली सरकार उठा रही है अगले कुछ दि के अंदर इसको लागू कर दिया जाएगा cabinet से इसको पास करा दिया जाएगा आप सोच रहोंगे कि इतना पैसा कहां से आएगा इतनी बड़ी बड़ी घोशना है जो आज की इतना पैसा कहां से आएगा छे साल पहले आप लोगों ने एक इमानदार सरकार बनाई थी पिछले छे साल में हम हर सरकारी काम में रिश्वत खोरी भी नहीं होने देते उससे पैसा बचाते हैं फिजूल खर्ची भी नहीं होने देते उससे भी पैसा बचाते हैं लेकिन पिछले चार-पांच दिन के अंदर हम लोगों ने, मैंने, मेरे मंत्रियों ने, मेरे अफसरों ने बैठके इस पर काफी विचार में मन्थन किया और ये देखा कि कहां कहां से इस वक्त हमारे लोग मुसीबत में हैं इस मुसीबत में अगर हम अपने लोगों के काम नहीं आएंगे तो फिर क्या फाइदा तो हमने देखा कि कहां कहां से हम पैसा बचा सकते हैं किन किन चीजों से पैसा निकाल सकते हैं उन सब चीजों से पैसा निकालके हम ये चार महतोपून योजनाए आपके लेके आएं एक ही चीज आपको कहना चाहता हूँ मैं समझता हूँ कि आप मुसीबत में हैं इस मुसीबत की घड़ी में आप जब भी कभी मुसीबत में होंगे आप हमेशा मुझे अपने साथ खड़ा हुआ पाएंगे मेरा फर्ज है कि अगर आप कभी भी मुसीबत में हों तो आपकी मदद करूँ मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि ये जो इतनी मुश्किल घड़ी हमारे सामने आई है हम सब मिलके एक परिवार की तरह दिल्ली के दो करोड़ लोग एक परिवार की तरह इसका मिलके मुकाबला करेंगे और हमारी जीत अवश्य होगी नमस्कार